नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Kaushalya's Desi Kitchen में हार्दिक स्वागत है। जितिया स्पेशल छोटी मछली का रेसिपी लेकर आई हूँ। इसका नाम है डेढ़ी मछली। ये जितिया में बनाया जाता है छोटी मछली, नहाए खाए के और पारन के दिन। यहाँ पर हम लिए हैं डेढ़ी मछली जो धान के खेती में पाया जाता है और ख़ास तौर से ये जितिया में ही बनाया जाता है ज़्यादातर। और ये छोटा है जो कच्चा ही इसे ज़िंदा निगला जाता है मन्नत पूरा होने पर। तो चलिए, दो टमाटर हमने ले लिया है, दो चम्मच पीला सरसों, दो चम्मच धनिया और लाल मिर्च लिया है। हरा जो पक जाता है वही लाल मिर्च है ये, ये लाल लाल है। और एक चम्मच जीरा, एक चम्मच गोल की, पाँच फोड़न एक चम्मच, एक चम्मच हल्दी। अब हम ये मछली को आप देख सकते हैं, इसमें नमक डाल देंगे। और ये काफ़ी अच्छे से हमने धो लिया, पाँच से छः बार काफ़ी धोना पड़ता है इसे। और हल्दी डाल देंगे और डालकर दोनों अच्छे से मिला लेंगे, हल्दी और नमक। अगर आप ज़्यादा दिन के लिए इसे रखना चाहते हैं, दस से पंद्रह दिन के लिए, तो आप सिर्फ हल्दी मिलाकर इसे फ्राई करें और नमक ना डालें। नमक बनाने के समय डालें। तो ये दस से पंद्रह दिन तक तला हुआ रह सकता है फ्रिज में और ठंडा के दिन में ऐसे भी रह सकता है बाहर भी। तो चलिए इसे मिला लेते हैं। और ढेर सारा है ये, करीबन एक किलो है। तो इसे हम दो दिन बनाएँगे, नहाए खाए के और पारन के दिन भी। मिक्स कर लेते हैं हल्दी और नमक। कढ़ाई हमने ले लिया है, इसमें डाल देंगे सरसों का तेल और इसको गर्म होने देंगे और तेल को चारों तरफ फैला देंगे। एक नॉनस्टिक परत बन जाता है कढ़ाई में, तेल को इस तरह से फैला देने से कढ़ाई में, और ये अच्छे से गर्म हो जाए तब डाले तो बिल्कुल कढ़ाई में नहीं चिपकेगा, मेरा दावा है और गारंटी है। तेल गर्म हो चुका है, इसमें हमने डाल दिया है डेढ़ी मछली। और ये जितिया में बनाना ख़ास तौर से बहुत ज़रूरी है और नहाए खाए के हमारे यहाँ बनता है ये। तो ये देखिए हमने पलट दिया, एक तरफ गोल्डन ब्राउन हो चुका है। और एक बार में ज़्यादा ज़्यादा तेल नहीं डालना है। अगर आप ज़्यादा दिन के लिए रखना चाहते हैं इसे तलकर तब डालें ज़्यादा तेल, नहीं तो इसे थोड़ा थोड़ा तेल डालते जाएं और फ्राई करते जाएं। ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है और बचा हुआ तेल में ही हम फिर से मछली को डाल देंगे और इसी तरह से चारों तरफ फैला लेंगे। ये सबसे छोटा वाला हमने डाला है जो एकदम काफ़ी छोटा है, खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है ये। और ये देखिए हमने डाल दिया है। जितिया पर्व में ये छोटा मछली या maruwa ka roti ये सब हमारे यहाँ बनता है, बहुत ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपने maruwa ka roti और पोई साग का रेसिपी नहीं देखा है तो आई बटन पर उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। तल चुका है, इसे हमने निकाल लिया है। अब देखिए ये छोटा वाला है और ये बड़ा वाला है। ये डेढ़ी मछली अब इससे ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, इतना ही बड़ा होता है बस लास्ट। और बहुत ही टेस्टी ये लगता है। धान खेती का ये मछली है, धान का खेत से ये आया है मछली। और यहाँ पर हमने तल लिया है और इसका हम अब यहाँ पर हमने कढ़ाई रख दिया है और कढ़ाई में डाल देंगे तेल।
तेल गरम होने देंगे और इसी में टमाटर को हम तल लेंगे कि इसका कच्चापन जो है निकल जाएगा। और थोड़ा सा टमाटर हमने बचा कर रखा है। तो ये देखिए तीन भाग डाला है और एक भाग डालने के लिए बचा कर रखा है। आप इसमें ज़्यादा भी, ज़्यादा ग्रेवी बनाना है तो ज़्यादा भी टमाटर इस्तेमाल कर सकते हैं। सारे मसाले हम डाल देंगे पीसने के लिए। ध्यान रखें कि इस मसाले को एकदम बारीकी से पीसें, महीन पीसें, तब जाकर ये मछली जो है बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। और ये देखिए सारे मसाले हम डाल देंगे। पीला सरसों बहुत ही टेस्टीदार बनाता है। और टमाटर को भी इसी में डाल देंगे कि ग्रेवी जो है हमारा बहुत ही थिंक होगा और मसाला जो है हमारा बहुत ही लजीज होगा। डाल देंगे पीसने के लिए। और इसको बारीकी से हमने पीस लिया है। और देखिए, ये देखिए कितना अच्छा मसाला पीस लिया है। पाँच फोड़न डाल देंगे, तेल में चटक जाए तब हम मसाले डालेंगे। पाँच फोड़न मछली में बहुत ही अच्छा टेस्ट बढ़ाता है। तो ये देखिए मसाले को हमने डाल दिया है और मसाले को लगातार भूजेंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे रेसिपी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। तो इसमें हमने स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है और काश्मीरी लाल मिर्च आधे चम्मच डाल दिया है। आप चाहे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं अगर आपको ज़्यादा कलर चाहिए तो। अब भूनने के समय जो हमारे मिक्सर में लगा था मसाला, उसे भी हमने थोड़ा सा पानी डालकर डाल दिया है कि आसा, आसानी से मसाले को भूंज लें। और मसाला भून चुका तो इसमें हमने पानी डाल दिया है और थोड़ा सा मसाले को ढीला कर लेंगे। मछली में मसाला भूनना बहुत ही ज़रूरी है, तभी जाकर मछली जो है आपका बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो ये देखिए हमने मसाले को कितना अच्छा भून लिया है। अब पानी डाल देंगे, ये आप पर डिपेंड करता है कि आपको ग्रेवी ज़्यादा रखना है या कम रखना है। तो यहाँ पर हम बहुत ज़्यादा नहीं रखेंगे क्योंकि यहाँ पर हम मड़ुए के साथ, रोटी के साथ इसे परोसेंगे। तो इसे हमें लटपटा ही बनाना है। सारे मछली को डाल देंगे और आधा बचा कर रख लेंगे, ये हम पारन के दिन बनाएँगे। तो आप इसे 10 से 15 दिन तक आसानी से रख सकते हैं। और ये देखिए हमने डाल दिया है। अब इसी में कटा हुआ टमाटर डाल देंगे जो हमने बचा कर रखा था। बड़ा बड़ा टमाटर लिया था, कम से हमने अढ़ाई सौ ग्राम टमाटर लिया था, बड़ा बड़ा टमाटर था हमारा। और ये देखिए डाल दिया है अब। और ये जैसे ही चटक जाए थोड़ा सा पानी तो इसमें डाल देंगे हरी धनिया। और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी और लजीज बनता है। और गर्मा गर्म हो या ठंडा हो, जैसे मन चाहे आप इसे परोसें। चिलो सिरानी को भी परोसें। भोर में ये हम भोग के तौर पर बना कर रखते हैं, इसी में खाते हैं और इसी में से बचा कर रखते हैं चिलो सियारिन के देने के लिए। तो यहाँ पर हमने मड़ुए का रोटी के साथ परोसा है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। दोस्तों हमारी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए कितना टेस्टी और कितने कम समय में जितिया स्पेशल छोटी मछली, ये डेढ़ी मछली और maruwa ka roti बहुत ही स्पेशल है और बहुत फेमस है हमारे बिहार में। तो फिर से मिलती हूँ एक नए रेसिपी के साथ।